मा बगला मुखी धाम नजीक लम्मा पिंड चौक होश्यारपुर रोड पर स्थित गुल मोहर सेटी में धाम के संस्थापक एवं संचालक नवजीत भारदवाज की ध्यक्षता में सब ताहिक मा बगला मुखी हवाई अग्ये करवाया गया सबसे पहले नवगरह, पंचोब चार, शोडशोब चार, गौरी गणेश, कुम्भ पूजन, मा बगला मुखी जीमिक के निमेत मंत्र माला जापकर, मुखी यज्वान, समीर कपूर से सपरिवार, पूजार, चनाव प्रांत, हवई अग्ये में आहूतियां डलवाई गई जिसके पान नवजीत भार्दवाज ने सभी माभगतों को कहा कि अनंत जन्मों के पुन्यों का संचे होता है, तब हमें ये दुरलब मानव जीवन मिलता है इस मानव जीवन का भरपूर लाव उठाना चाहिए, देवता भी इस मानव जीवन को पाने के लिए तरस्ते रहते हैं क्योंकि पशु और देव यानी से मोक्ष नहीं पाया जा सकता, सिर्फ मनुष्य जीवन में मोक्ष के दरवाजे खुले हैं पाधरी सहत बड़ी संख्या में श्रधालूगन मौझूद रहे, आर्तिव प्रांद प्रसाद रूपी लंगर भंडारे का भी आयोजन किया गया, जालंधर सेहल चल के लिए सुरिंदर बावा की रिपोर्ट जै माहा बगला मुखी, माहा बगला मुखी धाम कुल मोर्शिटी लमा पिरिंड चौंक दे नेडे, महाराणी आप इसाक साथ विराज माना है, महाराणी दे चर्णा चाके सारे ही कष्ट दूर हुंदे हैं, माह दिया भार करपा है, सब्चाई का अवरिया कुंदा है, मासी माहा बगला मुखी धाम सब्चाई कहवनिया कुंदा है, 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 सब्चाई इस दे विच आज परीबर साथ दे विच भी बहुत ज्यादा स्वेर तो ही श्रदालों दा तांता लगा रहा है और बहुत ही बड़ी गिंती दे विच श्रदालों ने हवन जगेच आगे छे वजे तो ही आहुतियां डलनी है शुरू होगी यह सी जो की लगादार साठीक इस दे विच आगे बहुत सारी श्रदालों ने दूरों दूरों आखे हवन जगेच आउतियां पाईयां और अपने जड़े महामाई दे चड़ना दे विच अपने जो भी है दुक दर्द है माँ दे चड़ना चे प्रगड़ कीते हैं सड़ी यही बारं बार माँ दे जावी आवे वो अपनियां चोड़ियां पारके लेंके जावे और इस दिन आल नाल मैं दसना जाना कि हर शनिवारनों शामनों साथ तो आठ वजे समय परवर्तित करता गया गर्मियां करके शाम साथ वे तो आठ वे तक हवन जगे होंदा है निश्वलक और हर वीर वारनों भी निश्वलक हवन जगे होंदा है एस वार मास्तिक हवन जगे शबी दरीक नों आ रहे है कोई भी पाई बंदो देविच शामल हो सकता है कोई भी पगत शामल होना चावे आगके मंदर पर सर्च अपना नाम लिखवा सकता है ता जो उदे लुडिंदी स्मगरी लगिया लमा पिन चौंक तो मंदर दिया वो देविच आके कोई भी अपना पगजन आके नतमस तक होवे मादे दरवार देविच अपना अशीरवाद लवे